हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ Rekha और Rekha the Indian mom में आप सभी का स्वागत है। कैसे हैं आप सब? आए हो बिल्कुल अच्छे। फ्रेंड्स, आज हम आपके लेके आए हैं gulab jamun. इंस्टेंट gulab jamun है, इसमें हमें मावा की ज़रूरत नहीं है, हमने घर पे ही मावा तैयार किया है। तो फ्रेंड्स आइए gulab jamun बनाना स्टार्ट करते हैं। आप रेसिपी को स्टार्टिंग से एंड तक पूरी वॉच करें और रेसिपी को ट्राई ज़रूर करें। gulab jamun बनाने के लिए हमने यहाँ पे ली है 1 चम्मच सूजी, 2 चम्मच मैदा, 5 चम्मच मिल्क पाउडर, 2 चम्मच देसी घी, 1 छोटा चम्मच बेकिंग पाउडर। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब हमने लिया है 1 कप दूध और हम चम्मच की सहायता से 4 से 5 चम्मच दूध डाल लेंगे। दूध हमें बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, जैसे हम आटा लगाते हैं बिल्कुल उसी तरह से हमें डो तैयार कर लेना है। gulab jamun बनाने के लिए हमारा डो बिल्कुल रेडी है। अब हम 5 मिनट के लिए डो को ढक के रख देंगे। हमने यहाँ पे एक पैन लिया है, इसमें 1.5 कप चीनी डाल देंगे। gulab jamun की चाशनी बना रहे हैं तो जितनी हमने चीनी ली है उतना ही हमें इसमें पानी डालना है। तो मैं यहाँ पे 1.5 कप पानी डाल रही हूँ। हाई फ्लेम पे हमने चाशनी को बनने के लिए रख दिया है। चीनी को मेल्ट होने देंगे। हमने यहाँ पे 4 इलायची ली हैं, इसको हल्का दरदरा कूट लिया है, ये भी हम चाशनी में डाल देंगे। साथ ही हमने लिए हैं थोड़े से केसर के धागे, केसर के धागे भी डाल देंगे। इससे चाशनी में फ्लेवर और कलर दोनों बहुत ही बढ़िया आता है। पानी में चीनी बहुत अच्छे से घुल गई है और उबाल भी आने लग गया है। हमें चाशनी एकदम प्रॉपर चाशनी की तरह तैयार नहीं करनी है, बस हल्का चिपचिपा होने तक हमें चाशनी को तैयार कर लेना है। gulab jamun की चाशनी बिल्कुल तैयार हो चुकी है। देखिए हल्का सा चिपचिपापन भी आ गया है। बस इतना ही हमें चाशनी को पकाना है। गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और चाशनी को साइड में रख देंगे। gulab jamun के लिए चाशनी तैयार है और gulab jamun का डो भी बिल्कुल रेडी है। थोड़ा सा हाथ से मसल लेंगे। देखिए इस तरह से फटने लग गया है क्योंकि suji ke gulab jamun बनाने जा रहे हैं और सूजी फूल जाती है। अभी हम यहाँ पे 1 चम्मच दूध डाल लेंगे क्योंकि जो हमारा डो है ये सॉफ्ट होना चाहिए, टाइट या बिखरता हुआ बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, नहीं तो जो gulab jamun है वो फटने लग जाएंगे। gulab jamun बनाने के लिए हमारा डो बिल्कुल रेडी है। देखिए एकदम सॉफ्ट डो बना के हमने तैयार कर लिया है। आइए gulab jamun के पीसेस तैयार कर लेते हैं। कुछ इस तरह से हम डो को लंबा और पतला कर लेंगे ताकि जो हमारे gulab jamun है वो सब एक ही साइज के बने।
अब हमने एक ले लिया है चाकू, इससे हम पीसेस कट कर लेंगे। लगभग बराबर साइज के पीस कट करेंगे। इस तरह से गोल कर लेंगे। gulab jamun देखिए हमने बना लिया है। साइज आप छोटा या बड़ा gulab jamun का अपने हिसाब से कर सकते हैं। सभी gulab jamun के पीस हमने बना के तैयार कर लिए हैं। और देखिए घी भी गर्म होने रख दिया था, घी भी गर्म हो चुका है। अब हम इनको डीप फ्राई कर लेंगे। घी गर्म हो चुका है। हमने जो gulab jamun बना के तैयार करे हैं उनको हम घी में डाल देंगे। और हमें घी को इतना ही गर्म करना है, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है, नहीं तो जो हमारे gulab jamun है डालते ही लाल हो जाएंगे। gulab jamun को हमें इस तरह से सिकने देना है, बिल्कुल भी छेड़छाड़ नहीं करनी है। देखिए अपने आप से ही फूलने लगे हैं। साइज में जो हमने बनाया था उससे बड़ा साइज हो गया है, अच्छे से फूल जाएंगे। बिल्कुल आहिस्ता आहिस्ता से चम्मच की सहायता से हम ऊपर से भी ऑयल डाल देंगे। देखिए कितना बढ़िया से हमारा gulab jamun सिक के तैयार हुआ है। देखिए हमने gulab jamun की आहिस्ता आहिस्ता साइड चेंज कर दी है। कलर भी बहुत बढ़िया आ रहा है। चारों तरफ से बहुत अच्छी तरह से इसको फ्राई कर लेना है। गैस के फ्लेम को हमें लो ही रखना है, मीडियम या हाई नहीं करना है। देखिए कितने बढ़िया से हमारे gulab jamun का कलर भी आ गया है। अगर आप और डार्क करना चाहते हैं तो आप और भी ज़्यादा डार्क कर सकते हैं, पर मुझे यही gulab jamun का कलर पसंद है, इसलिए मैं इसको कढ़ाई से बाहर निकाल रही हूँ। देखिए कितना बढ़िया gulab jamun का कलर आया है और कितने बढ़िया से हमारे gulab jamun बनके तैयार हुए हैं। एक चीज़ का ध्यान रखें कि gulab jamun हमें ठंडी चाशनी में नहीं डालने हैं, gulab jamun को हमें गर्म चाशनी में ही डालना है। अगर चाशनी ठंडी हो गई है तो आप थोड़ा सा और गर्म कर सकते हैं। देखिए हमने गर्म चाशनी के अंदर gulab jamun डाल दिए हैं। चाशनी ठंडी हो चुकी थी, हल्की सी नवाई मैंने कर ली है और इसमें gulab jamun डाल दिए हैं। अच्छी तरह से इनको एक बार हम रोल कर देंगे चाशनी के अंदर और gulab jamun को अब हम ढक के रख देंगे। बाकी के gulab jamun भी हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे।
देखिए हमारे बढ़िया गर्मा गर्म gulab jamun बिल्कुल रेडी हैं। अभी हम इसको 1 से 1.5 घंटे के लिए ढक के रख देंगे ताकि जो हमारे gulab jamun हैं ये अंदर तक सॉफ्ट हो जाएं और इनमें अंदर तक चाशनी चली जाए। देखिए हमारे गर्मा गर्म gulab jamun बिल्कुल रेडी हैं और हमने एक बाउल में निकाल दिए हैं ताकि जो चाशनी है वो अच्छे से gulab jamun में चली जाए। अब हम इसको 1 घंटे के लिए ढक के रख देंगे। 1 घंटा कंप्लीट हो चुका है। आइए चेक कर लेते हैं। हमारे gulab jamun एकदम रेडी हो चुके हैं। देखिए कितने बढ़िया से फूल गए हैं, कितने बढ़िया से तैयार हुए हैं। देखिए मैं आपको पास से दिखाती हूँ कितने बढ़िया से हमारे gulab jamun बनके तैयार हुए हैं। बहुत छोटी छोटी हमने बॉल बनाई थी, पर ये चाशनी में डालने के बाद में फूल करके कितना बड़ा हो गया है और ये बहुत ही सॉफ्ट बना है। देखिए आपको दबा के दिखाती हूँ इसको। हमारे gulab jamun बिल्कुल रेडी हैं और हमने सर्व भी कर दिए हैं। लुकिंग में बहुत ही बढ़िया और बहुत ही टेस्टी भी हैं। तो फ्रेंड्स आप रेसिपी को ट्राई करें, टेस्ट करें और अपने कमेंट्स हमसे शेयर करें। Thank you so much. Have a nice day.